प्राजीन समय में गुड़ को शरीर के लिए अम्रित माना जाता था जितकी चीनी को सफेद जहर अयुर्वेद का मानना है कि गुड़ में मौझूद तत्व शरीर के असिट को खत्म करते हैं गुड़ बच्चों के लिए काफी लाबकारी होता है इसके सेवन से बच्चों की शरीड में कई जरूरी तत्वों की पूर्थी की जा सकती है शारिरी कमजोरी को दूर करने के लिए पोशक तत्वों वाला गुर बहुत फाइदेमन होता है निरोगी काया और दिरगायों के लिए नियमत रूप से भोजन के बाद 20 ग्राम गुर का सेवन करना चाहिए छोटे बच्चों को गुर खिलाने से उनकी हड़िया मजबूत होती है गुर में मिनरोस, केल्शियम और फॉसफोरस भरपूर मातरा में होता है जो हड़ियों को मजबूत करता है गुर आपके पेट के बिमारियों के लिए भी बहुत फाइदेमन्द है गुर के सेवन से हानिकारक पदार्थों को शरी से बहार निकाल कर लीवर को भी साफ किया जा सकता है गुर में अन्रिफाइन शुगर पया जाता है इसकी मदद से शरीर को डिटॉक्स किया जा सकता है गुर की तासीर गर्म बदाई जादी है गुड की मदद से मौसम परिवर्तन से या अनिक ऐसे कारण से सर्दी जुकाम आदी आसानी से निजात मिल सकती है अक्सर गर्मियों में कब्स की समस्या हो जाती है गुड में अन्रिफाइन शुगर पाया जाता है जिससे digestive enzyme को सक्रिय करने और बच्चों में पाचल को बढ़ावा देने में मदद मिलती है गुड में iron होता है और iron शरीर में हीमोगलोबिन बनाने में मदद करता है हीमोगलोबिन की पूर्ती के लिए गुड का सेवन करना फायदे मन रहता है तो आप भी गुड का उप्यूग करें और अपनी शरीर को स्वस्त रखें सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस दे बेल आइकन फोर अपडेट्स